हेलो दोस्तों, नमस्कार। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दोस्तों बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ठीक समय पर मिलती रहे। धन्यवाद। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक और परिषदीय बुक से एक और महत्वपूर्ण नोट्स जो कि यूपी टेट की प्रथम पेपर में जो वन टू फाइव वाला पेपर आएगा उसमें बहुत इंपॉर्टेंट है और ईवीएस से संबंधित है। आप जानते हैं दोस्तों संविधान, तो संविधान की स्टार्टिंग देखते हैं दोस्तों, क्या प्रश्न बन सकते हैं थोड़े वो भी देखते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये बुक जो है, ये बुक है परिषदीय बुक और उसका चैप्टर नंबर अट्ठारह क्लास फिफ्थ से है। तो दोस्तों हम सभी परिवार में मिलजुल कर रहते हैं और सारे काम एक साथ मिलजुल कर करते हैं। और दोस्तों <clears throat> कुछ काम बटे भी होते हैं और घर चलाने के लिए नियम भी बनाए जाते हैं जिनका पालन घर के सभी लोग करते हैं। और ऐसे ही हमारे विद्यालय के प्रधानाध्यापक होते हैं जो शिक्षक शिक्षिकाओं के साथ मिलकर स्कूल के संचालन के नियम बनाते हैं। और दोस्तों विद्यालय में होने वाले रहने वाली जो वाले सभी लोग इन नियमों का पालन करते हैं। और सड़क सुरक्षित सड़क पर भी देखो दोस्तों सुरक्षित चलने के लिए कुछ नियम बनाए जाते हैं। और ठीक उसी प्रकार दोस्तों घर विद्यालय की तरह देश के कामकाज को चलाने के लिए भी बहुत सारे नियम बनाए जाते हैं और बनाए गए हैं दोस्तों हमारे यहाँ। तो इन सभी नियमों को मिलाकर हमारा संविधान बनता है और इसके अनुसार शासन काम करता है। अतः संविधान को बनाने के लिए एक सभा बनी जिसे संविधान सभा कहा गया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इसके अध्यक्ष बनाए गए। संविधान का प्रारूप तैयार करने के लिए प्रारूप समिति बनाई गई। तो दोस्तों उनके प्रारूप समिति बनाई गई और भीमराव अंबेडकर को भीमराव रामजी अंबेडकर को इसके अध्यक्ष बनाया गया। और दो वर्ष ग्यारह माह और अट्ठारह दिन के तक लगातार परिश्रम करके इस सभा ने भारत का संविधान बनाया। तो दोस्तों देखिए बहुत सारे प्रश्न बनाए गए बने हैं। सबसे पहला तो कि संविधान बनाने वाली बनाने के लिए कौन सी सभा बनी, तो उसे संविधान सभा कहा गया। दूसरा दोस्तों इसके संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे, तो संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। दूसरा दोस्तों प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे, तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर। और दोस्तों पूछा जाता है कि संविधान को बनाने में कितना समय लगा, तो दो वर्ष और ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन लगातार काम किया दोस्तों, यानी दो वर्ष ग्यारह महीना और अट्ठारह दिन का समय लगा संविधान को बनाने में।
और दोस्तों आगे है कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को संविधान को पूरे देश में लागू किया गया और इस दिन को हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। तो दोस्तों एक प्रश्न यहाँ से भी बनता है कि कब लागू किया गया, तो संविधान को दोस्तों छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू किया गया। चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। तो दोस्तों जानते हैं कुछ संविधान के बारे में विशेष बातें। तो दोस्तों हमारे संविधान में विशेष बातें, तो देखिए दोस्तों पहली बात है कि हमारे संविधान में कहा गया है कि भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न देश है, माने इसका खुद के ऊपर ही मल पूरा नियंत्रण है और किसी भी देश का हमारे ऊपर नियंत्रण नहीं है। तो ये भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न देश है, माने पूरा प्रभुत्व केवल हमारे ही देश का है। आगे दोस्तों यह अपने नियम कानून स्वयं बनाएगा, तो दोस्तों ये भी कहा गया है। और संविधान में हमारे देश को समाजवादी राज्य कहा गया है, जिसका लक्ष्य समाज के आर्थिक सामाजिक विषमताओं को दूर करना है। और दोस्तों ये कहा गया है कि संविधान में देश के सभी नागरिकों को अपने धर्म का पालन करने की छूट मिली है। और कहा गया है दोस्तों भारत में संसदीय शासन प्रणाली है, जिसमें मंत्रिपरिषद लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है, माने मंत्रिपरिषद होती है दोस्तों लोकसभा के लिए उत्तरदायी। और दोस्तों और देखिए कहा कहा गया है कि संविधान में नागरिकों को छह मौलिक अधिकार दिए गए हैं। तो दोस्तों प्रश्न पूछा जाता है यहाँ से भी कि मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी है, तो दोस्तों यहाँ मौलिक अधिकारों की संख्या छह है। आगे दोस्तों उनको ग्यारह मूल कर्तव्य दिए बताए गए हैं। तो दोस्तों मौलिक अधिकार छह हैं तो मूल कर्तव्य ग्यारह हैं। आगे दोस्तों केंद्र, राज्य और स्थानीय स्तर पर जनता द्वारा चुनी गई सरकार है। तो दोस्तों इसका जिक्र हम स्व स्वशासन वाली जो अपनी वीडियो थी उसमें भी कर चुके हैं कि हमारी शासन व्यवस्था त्रिस्तरीय है, माने केंद्र केंद्र स्तरीय, राज्य स्तरीय और स्थानीय स्तरीय। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं कि संविधान के अनुसार अट्ठारह वर्ष या उससे अधिक उम्र के लोग चुनाव में वोट डालते हैं। तो दोस्तों ये भी है, वोट डालने की उम्र क्या है, अट्ठारह वर्ष, जिसे वयस्क मताधिकार भी कहा गया है। दोस्तों आगे संविधान में छह से चौदह वर्ष के सभी बच्चों को निःशुल्क व अनिवार्य शिक्षा का मौलिक अधिकार प्राप्त है। तो दोस्तों यहाँ से भी प्रश्न बनता है कि मौलिक अधिकार, शिक्षा एक मौलिक अधिकार है किस आयु वर्ग के बच्चों के लिए, तो दोस्तों छह से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए। आगे दोस्तों सामाजिक समानता मौलिक अधिकार है और बालिकाओं को भी बालकों के समान अधिकार प्रदान किए गए हैं और ये अधिकार उनके पालन पोषण, शिक्षा एवं सुरक्षा से संबंधित हैं। आगे बात करते हैं दोस्तों हमारे संघीय शासन की, तो हमारे देश में उनतीस राज्य तथा सात केंद्र शासित क्षेत्रों का एक संघ है, जिसमें अब जम्मू कश्मीर को भी शामिल किया गया है। और इसमें केंद्र और राज्य दोनों स्तरों पर संसदीय शासन है। पूरे देश का शासन चलाने के लिए केंद्र स्तर पर केंद्र सरकार और राज्य स्तर पर राज्य सरकारें होती हैं। और दोस्तों केंद्र सरकार के प्रमुख अंग तीन हैं, जिसमें पहला है व्यवस्थापिका, जो दोस्तों कानून का निर्माण करती है, माने व्यवस्थापिका हमारे देश के कानून को बनाती है। उसके बाद कार्यपालिका, कानून को लागू कराना इसका काम है, यानी देश में कानून को लागू करती है। और न्यायपालिका की कानून के अनुसार न्याय करना, माने जो हमने कानून बनाए हैं उनका उल्लंघन करने पर उनके कानून के अनुसार ही न्याय करती है। तो दोस्तों पूछा जा सकता है केंद्र सरकार के कितने अंग हैं, तो तीन अंग हैं। उनमें कौन से हैं पूछे जा सकते हैं, तो व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। और कार्यपालिका का काम दोस्तों कानून बना, वो व्यवस्थापिका का काम है कानून का निर्माण करना, कार्यपालिका का काम है कानून को लागू कराना, और न्यायपालिका का उस कानून के अनुसार जो है दोस्तों न्याय करना। चलते हैं अगली स्लाइड की तरफ, देखते हैं दोस्तों क्या कहा गया है आगे स्लाइड में। तो दोस्तों देखें, व्यवस्थापिका की बात कर रहे हैं यहाँ पे, तो कहा है कि भारत की केंद्रीय व्यवस्थापिका को संसद कहते हैं। तो भारत की केंद्रीय व्यवस्थापिका को संसद कहते हैं। राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा मिलकर संसद बनती है। इसमें राज्यसभा को उच्च सदन और लोकसभा को निम्न सदन कहते हैं। तो दोस्तों व्यवस्थापिका का बताया था कानून बनाना इसका काम है, जैसे अभी सी ए ए का कानून बना है, चाइल्ड अमेंडमेंट एक्ट जो बना है, तो दोस्तों आपने देखा होगा उसको भी पहले आपका लोकसभा में पहले उसको लोकसभा में पास किया गया, फिर उसे राज्यसभा में पेश करके वहाँ पास किया गया, और सबसे अंत में उसे राष्ट्रपति ने पास किया, यानी हमारी व्यवस्थापिका ने उसको पास कर दिया, तब जाके वो जो है एक देश का कानून बना। अब दोस्तों आगे बात करते हैं आगे बात करते हैं अपने लोकसभा की। तो दोस्तों पहले बात करी है कि लोकसभा को निम्न सदन और राज्यसभा को उच्च सदन कहा गया है। लोकसभा के सदस्य पाँच साल के लिए जनता द्वारा चुने जाते हैं, माने प्रत्यक्ष चुनाव पद्धति के द्वारा इनका चुनाव होता है। और दोस्तों उसके बाद पच्चीस साल या उससे अधिक आयु के आयु का व्यक्ति इस सदस्य इसका सदस्य हो सकता है। यानी ये प्रश्न पूछा जा सकता है दोस्तों, लोकसभा का सदस्य होने के लिए माने एम पी होने के लिए न्यूनतम आयु वर्ग सीमा कितनी दी गई है, तो दोस्तों वो है पच्चीस साल। आगे दोस्तों इसके इनके सदस्यों इनके सदस्यों को के चुनाव में अट्ठारह वर्ष या उससे अधिक आयु के लोग वोट डालते हैं। तो दोस्तों ये तो पहले भी हमें बताया जा चुका है। आगे दोस्तों राज्यसभा राज्यसभा दोस्तों स्थायी सदन होता है और इसका कार्यकाल दोस्तों छः वर्ष का होता है। जैसे लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष का और राज्यसभा का कार्यकाल छः वर्ष का होता है। और दोस्तों प्रति दो वर्ष पर यानी हर दो साल के बाद में एक तिहाई सदस्य जो है सेवानिवृत्त हो जाते हैं। आगे दोस्तों ये पूछा जा सकता है कि कितने वर्ष के बाद होते हैं सेवानिवृत्त एक तिहाई सदस्य, तो दो वर्ष के बाद। या ऐसे भी पूछा जा सकता है कि दो वर्ष के बाद कितने सदस्य सेवानिवृत्त होते हैं, तो एक तिहाई। आगे दोस्तों राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव राज्यों के विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा होता है। माने दोस्तों अप्रत्यक्ष चुनाव पद्धति से होता है, माने इसमें जनता वोट नहीं डालती है। आगे दोस्तों लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों को सांसद यानी एम पी कहते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कहते हैं। आगे दोस्तों दोनों सदन के दोनों सदन मिलकर देश के लिए कानून बनाते हैं, जिसके लिए राष्ट्रपति की सहमति आवश्यक है। और दोस्तों राष्ट्रपति पर एक वीटो पावर होती है, जिसे पॉकेट वीटो का नाम भी दिया गया है, कि राष्ट्रपति चाहे तो सदन में दोनों सदन में पास हुए हुए कानून को भी उस असहमति कर दे, अपनी असहमति से उसको पर रोक लगा सकता है। आगे देखते हैं दोस्तों अगली स्लाइड में। तो देखिए दोस्तों कार्यपालिका की बात की गई है, तो कार्यपालिका तो दोस्तों देश में देश में जो कानून बना है उस कानून बनाने उसको लागू करने का काम होता है दोस्तों हमारी कार्यपालिका का। तो दोस्तों देखें केंद्र कार्यपालिका का प्रमुख होता है राष्ट्रपति हो। तो दोस्तों राष्ट्रपति केंद्र कार्यपालिका का प्रमुख होता है, उसे देश का प्रथम नागरिक भी कहते हैं। तो प्रश्न बनता है दोस्तों देश का प्रथम नागरिक कौन होता है, तो वो राष्ट्रपति होता है। वह पाँच वर्ष के लिए लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा चुना जाता है। माने राष्ट्रपति जो चुना जाता है दोस्तों वो लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों के द्वारा चुना जाता है। माने इसका चुनाव भी दोस्तों अप्रत्यक्ष चुनाव पद्धति से होता है। अप्रत्यक्ष दोस्तों वो चुनाव पद्धति जिसमें हम वोट नहीं करते, और प्रत्यक्ष पद्धति वो है जिसमें जनता सीधे वोट करके कैंडिडेट को जिताती है। आगे दोस्तों राष्ट्रपति की सहायता के एवं सलाह के लिए प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद होती है। माने एक मंत्रिपरिषद का गठन किया जाता है जिसका जिसमें दोस्तों एक प्रधानमंत्री बनाया जाता है। तो यह मंत्रिपरिषद राष्ट्रपति की सहायता के लिए, उसकी सलाह के देने के लिए होती है। और दोस्तों आगे प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है और यह वह लोकसभा में वह लोकसभा में बहुमत दल का नेता होता है, माने प्रधानमंत्री वो बनता है, उसको नियुक्ति जो देते हैं वो दोस्तों राष्ट्रपति देते हैं। यानी जो बहुमत, जिस पार्टी का दल का बहुमत होता है उसके नेता को दोस्तों प्रधानमंत्री चुना जाता है। तो प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्री भी राष्ट्रपति द्वारा ही नियुक्त किए जाते हैं। अब दोस्तों राष्ट्रपति, दोस्तों यहाँ पे नियुक्ति की मतलब बात है शपथ दिलाने से भी। और दोस्तों राष्ट्रपति प्रधानमंत्री एवं मंत्रियों से मिलकर कार्यपालिका बनती है और संसद जो कानून बनाती है उसे कार्यपालिका लागू करती है। कार्यपालिका देश की शासन व्यवस्था का संचालन करती है। और दोस्तों आगे देखिए, इसमें इसे भी जाने तो दोस्तों बात की गई राष्ट्रपति की, तो राष्ट्रपति देश की जल, थल एवं वायु सेना का सर्वोच्च सेनापति होता है। तो दोस्तों प्रश्न पूछा जा सकता है कि देश की थल, जल और वायु सेना का जो सेनापति, सर्वोच्च सेनापति होता है वो कौन है? तो दोस्तों वो होता है हमारे देश का राष्ट्रपति। आगे दोस्तों आगे इसमें देखें तो राष्ट्रपति व्यवस्थापिका यानी संसद का अंग होने के साथ साथ कार्यपालिका का भी प्रमुख होता है। वह निम्नलिखित कार्य करता है। पहला दोस्तों संसद की बैठक बुलाना, दूसरा कोई अध्यादेश देश के लिए नियम या कानून जारी करना, तीसरा दोस्तों राज्यों में राज्यपाल, सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय व न्यायाधीशों की नियुक्ति करना आदि। और उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, माने उसे वेतन जो है दोस्तों वो राष्ट्र राज्यसभा के सभापति के रूप में मिलता है। आगे दोस्तों बात करते हैं न्यायपालिका की। तो दोस्तों न्यायपालिका कानून के अनुसार न्याय करना, तो हमारे देश के नियमों कानूनों की रक्षा के लिए न्यायपालिका की व्यवस्था है। और दोस्तों संविधान द्वारा स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका की स्थापना की गई है। हमारे देश में न्यायपालिका की संरचना दोस्तों इस प्रकार है। तो देखते हैं दोस्तों आगे। तो दोस्तों देखें, सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं कि प्रत्येक जिले में एक जिला न्यायालय बनाया गया है और दोस्तों उच्च न्यायालय राज्यों में बनाया गया है और पूरे देश में एक सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट, जिसे उच्चतम न्यायालय भी कहते हैं, वो बनाया गया है। तो दोस्तों आगे देखें तो बात करते हैं सबसे पहले सर्वोच्च न्यायालय की। तो दोस्तों हमारे देश में सबसे बड़ा न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय है यानी सुप्रीम कोर्ट है और यह न्यायालय देश की राजधानी नई दिल्ली में है। तो दोस्तों पूछा जा सकता है कहाँ स्थित है, तो देश की नई देश की राजधानी नई दिल्ली में। सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश एवं न्यायाधीश होते हैं जिनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो दोस्तों अगर पूछा जाए सर्वोच्च न्यायालय की जो उच्च सर्वोच्च न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं या न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो दोस्तों राष्ट्रपति के द्वारा। आगे बात करते हैं उच्च न्यायालय की, यानी दोस्तों हाई कोर्ट की। तो दोस्तों हाई कोर्ट यानी उच्च न्यायालय प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय होता है और उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश और अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। उत्तर प्रदेश का उच्च न्यायालय कहाँ पर है दोस्तों? इलाहाबाद में है और इसकी एक खंडपीठ लखनऊ में भी है। तो दोस्तों आगे देखते हैं, अब आती है बात जिला न्यायालय की। दोस्तों उच्च न्यायालय के बारे में एक बात ये भी है कि प्रत्येक राज्य में अपना एक उच्च न्यायालय होता है और ऐसा भी होता है दोस्तों कि कई राज्यों का मिलाकर एक उच्च न्यायालय बनाया जाता है। आगे बात करते हैं दोस्तों हम अपनी जिला न्यायालय की। तो जिला स्तर पर भी न्यायालय होते हैं जिसमें जिसे जिला जिन्हें जिला न्यायालय कहते हैं और जिला न्यायाधीश की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। तो दोस्तों जैसे देश में राष्ट्रपति को पद प्राप्त होता है उसी प्रकार का कुछ पद हमारा राज्यपाल का राज्य में होता है, तो उसके द्वारा नियुक्ति की जाती है जिला न्यायालय के न्यायाधीश की। आगे बात करते हैं दोस्तों अन्य अदालतें। तो दोस्तों आपसी विवादों के निपटारे के लिए लोक अदालत, पारिवारिक अदालत और उपभोक्ता अदालत जिसे कंज्यूमर कोर्ट कहते हैं वो भी होती है। तो दोस्तों आपने देखा कि किस तरीके से हमारे देश में हमारी न्यायपालिका, कार्यपालिका और व्यवस्थापिका की व्यवस्था की गई है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope ये वीडियो आपको बहुत मदद करे आपके आने वाली यूपीटेट की परीक्षा में, जो दोस्तों अभी जिसकी डेट निर्धारित नहीं हो पाई है। तो दोस्तों तरह तरह की अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि ये तब होगी, लेकिन पी एन पी ने साफ किया है कि यह परीक्षा जनवरी के अंतिम सप्ताह या फरवरी के प्रथम सप्ताह के दौरान हो सकती है। तो दोस्तों तब तक आप तैयारी करते रहें और जुड़े रहें हमारे चैनल से। अगर अगर आपको दोस्तों आज की वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, इसे शेयर करें अपने मित्रों के साथ और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ठीक समय पर मिलते रहे। तो जय हिंद, जय भारत दोस्तों।